मिथुन राशि वालों का आने वाला दिन यानी कि 25 अप्रैल 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 25 अप्रैल 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है त्रयोदशी, नक्षत्र है हस्त, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है रविवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के छियालीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के बावन मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आने वाले समय में दिन काल है तेरह घंटे छह मिनट तेरह सेकेंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के तिरपन मिनट एम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है पाँच बज के दस मिनट पीएम से छः बजे पीएम तक। राहु काल शुरू होता है पाँच बज के चौदह मिनट पीएम से छः बज के बावन मिनट पीएम तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में यदि आप कोई भी बातें मेरे से जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं उन लोगों का समय कैसा बीतेगा। मित्रों, यदि आप जॉब करते हैं तो आने वाले समय में आपके कामकाज में, आपके कार्य क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ में आपको पूरा करना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपकी पढ़ाई लिखाई, आपकी शिक्षा की बात करें तो शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे सही रहेगा। आने वाले समय में यदि आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं तो आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्यकर्ता हैं तो आने वाले समय में अपने सामाजिक जीवन में आपको सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके सामाजिक जीवन में किसी व्यक्ति के द्वारा आपको परेशान किया जाएगा एवं आपके सामाजिक जीवन में आपको समस्या का सामना करना पड़ेगा। वैसे मित्रों, आने वाले समय में यदि आपकी सेहत, आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आने वाले समय में सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके अंदर ऊर्जा का स्तर बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा, जिसके कारण आपके सेहत के मामलों में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है हरा एवं फिरोजी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है सात यानी कि सेवन। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको भगवान गणेश या भगवान विष्णु के मंदिर में कांसे की ज्योत दान करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय श्री गणेश कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।